जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Starvs वर्सेस स्कॉचर्स के बीच जो मुकाबला होने वाला है बिग बैश का, उसकी। तो आइए देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन क्या है, पिच रिपोर्ट क्या है, उस पर कौन से प्लेयर्स चलते हैं और सबसे बड़ी बात क्या है प्लेयर का स्टैट्स। मतलब सब कुछ देखेंगे जिससे आपको हेल्प मिल सकता है एक अच्छी Dream11 team बनाने में। तो आइए शुरुआत करते हैं, लेकिन एक अच्छी शुरुआत आपको भी करनी है। क्या करना है, वीडियो को कर देना है जल्दी से लाइक और शेयर। आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी जरूर प्रेस कर देना है। करना कुछ नहीं है, ये देखिए वीडियो, इसके नीचे सब्सक्राइब का बटन है, क्लिक कर दो यार। उसके बाद ये बेल का आइकन है, उसे भी क्लिक कर दो, आपका फायदा होगा। तो सब्सक्राइब और बेल का आइकन जरूर प्रेस करना है। और उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगी, कुछ इंपॉर्टेंट जी एल रोटेशन और most important final pitch report, ये सब कहां मिलेगा, हमारे टेलीग्राम चैनल पर। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिंड कमेंट है यानी फर्स्ट कमेंट, उस पर टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसे क्लिक कीजिए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिखाई देगा। अब डिस्क्रिप्शन कहां दिखता है, तो देखिए डिस्क्रिप्शन कई लोग को ये जो व्यूज दिखाई दे रहा है ना, तो उसके आगे मोर है, उस पर क्लिक कर दीजिए, वहां पे फर्स्ट लाइन पे डिस्क्रिप्शन दिखाई देगा। कुछ लोग को ये मोर भी नहीं दिखाई देगा, यहीं पे डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन दिखाई देगा व्यूज के नीचे, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। नहीं तो जाइए टेलीग्राम ऐप पे, टेलीग्राम ऐप पे जाना है और क्या करना है, किसी को मैसेज भेज देना अपने कॉन्टैक्ट को, at the rate Cricinformer, ये स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये मैसेज भेज देना है और फिर उस मैसेज को क्लिक कर दीजिएगा, डायरेक्ट आप आ जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे और फिर वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पिच रिपोर्ट की, क्योंकि अल्टीमेटली मैं आपको फैंटेसी का जो सबसे बेसिक तरीका है ना वही बताने की कोशिश करता हूं। अगर आपको ये मालूम है किस टाइप के पिच पे कौन से बल्लेबाज ज्यादा अच्छा खेलते हैं, कौन ज्यादा प्रभावी रहता है गेंदबाज, तो फिर आप फैंटेसी के एक्सपर्ट बन सकते हैं। अभी जैसे पिछला मैच बिग बैश का देखिए, मैंने पिच देख के आपको बता दिया था मैं टर्न की उम्मीद कर रहा हूं। फिर हमारे टीम में तनवीर संघा भी थे, स्वेप्सन भी थे, कुनेमन भी थे, और उसका रीजन वही था क्योंकि हमें ड्रायर साइड पे विकेट दिखाई दे रहा था और पिच पे टर्न की उम्मीद थी। तो ये सब काफी इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए वीडियो ध्यान से देखा कीजिए, ठीक है। तो पिच रिपोर्ट की बात करते हैं, मैच कहां पे होने वाला है, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड मेलबर्न में, और काफी फेमस ग्राउंड है। और सबसे बड़ी बात ना, यहाँ पे डायमेंशन जो होते हैं ना वो बड़े लंबे होते हैं यार, छक्के लगाना बहुत आसान यहाँ पे नहीं होता है, लेकिन पिच जो होती है वो हार्ड होता है और बैटर्स को ज्यादा एडवांटेज देता है, पेसर्स को एक्स्ट्रा बाउंस भी मिलता है, कभी कभी मूवमेंट भी मिलता है, ठीक है। तो दो डिपार्टमेंट को ये पिच ज्यादा मदद देती है, किसको किसको, बैटर्स को, पेसर्स को। स्पिनर को ज्यादा टर्न नहीं मिलता, लेकिन उनके लिए भी एडवांटेज की बात रहती है। क्या एडवांटेज है, जब भाई डायमेंशंस एकदम अच्छा खासा हो, सत्तर मीटर के ऊपर की बाउंड्री हो सारी, तो फिर भाई बल्लेबाज उनके लालच में फंसते हैं, हिट करने जाते हैं तो अपना जान लगाना पड़ता है और थोड़ा सा मिस टाइम हुआ नहीं, कैच हो जाते हैं। तो स्पिनर को डायमेंशन से प्रॉफिट होता है। तो ओवरऑल ये बहुत हाई स्कोरिंग वाला वेन्यू नहीं रहा है, भले ही पिच बल्लेबाजों को ज्यादा सपोर्ट करती हो, पेसर्स को थोड़ा ज्यादा सपोर्ट करती हो, लेकिन स्कोर इस पे मोस्ट ऑफ the time एक सौ साठ अस्सी बनता है। हालांकि एक दो बिग बैश मैच में ना यहाँ पे दो सौ चालीस चालीस भी बने हुए हैं, लेकिन वो कभी कभार होता है जब एकदम पाटा ट्रैक हो। जनरली एक सौ साठ से एक सौ अस्सी वाला विकेट होता है, बैटर्स पेसर्स को ज्यादा एडवांटेज देता है, तो इतना ध्यान दीजिएगा। लास्ट के छह टी ट्वेंटी मुकाबले देखें तो उसमें एक भी बड़ा मतलब हाई स्कोर वाला वेन्यू नहीं दिखाई देगा, गेम नहीं दिखाई देगा। उसका एक बड़ा रीजन है कि स्टार्स जब पहले बैटिंग कर देता है पहले ही वो बेड़ा गर्क कर देते हैं, क्योंकि उनकी टीम कभी भी अच्छी रही ही नहीं है इधर भी। तो देख लेते हैं क्या सूरत हाल है। स्टार्स ने एक सौ उन्नीस किया, थंडर्स एक सौ बीस बना के जीत गया, पेस को पांच, स्पिन को आठ विकेट मिला था। स्टार्स ने एक सौ उनसठ किया, हीट एक सौ साठ, पेस को नौ, स्पिन को चार। फिर स्ट्राइकर्स एक सौ आठ, स्टार्स एक सौ नौ बना के जीत गया, पेस को छह, स्पिन को तीन। स्टार्स ने एक सौ तिहत्तर किया, सिक्सर्स एक सौ छिहत्तर पे चार, पेस को छह, स्पिन को तीन। रेनेगेट्स एक सौ इकतालीस, स्टार एक सौ आठ, मतलब यहां पे भी स्टार्स का खराब प्रदर्शन जारी रहा और उसके अलावा रेनेगेट्स भी कमजोर टीम मानी जाती है, तो उन्होंने बड़ा स्कोर नहीं किया। तो ये इसलिए नहीं बड़ा स्कोर हुआ क्योंकि दोनों टीमें थोड़ा कमजोर थी। फिर स्टार्स ने एक सौ तिरासी किया, हरिकेन्स एक सौ पैंतालीस, पेस को सात, स्पिन को छह। तो अगर आप देखेंगे ना पेस वर्सेज स्पिन, तो पेसर्स स्पिनर से ज्यादा विकेट ले रहे हैं, लेकिन अंतर बहुत ज्यादा का नहीं है। स्पिनर्स उस लार्ज डायमेंशन के कारण विकेट यहां पे लेते हैं, तो जनरली आप मान सकते हैं ना थोड़ा बैलेंस विकेट, बैटर्स को थोड़ा ज्यादा एडवांटेज, एक सौ साठ से एक सौ अस्सी के बीच में स्कोरिंग होता है। लेकिन फिर से स्टार्स अगर पहले बैटिंग किया ना तो कोई कुछ भी गारंटी नहीं ले सकता, ये ध्यान देना है। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो स्टार्स ने आठ जीते हैं, स्कॉचर्स ने तेरह जीते हैं। ऑन the paper भी स्कॉचर्स फेवरेट है, तो ओवरऑल आपको ये मानना है स्कॉचर्स को जीतना चाहिए। आगे चलते हैं, मेलबर्न स्टार्स टीम के प्रीव्यू की बात करें तो एज एक्सपेक्टेड उसी तरीके से इन्होंने शुरुआत किया जैसा लोग उम्मीद करते हैं, मतलब बड़ी हार से। ये मतलब स्टार्स का और बड़ी हार का ना बड़ा पुराना नाता है, पता नहीं क्या हो जाता है। स्टोइनिस, मैक्सवेल सब है इनके पास, लेकिन और जगह से उतना सपोर्ट नहीं मिलता, इसीलिए ये टीम काफी लंबे अंतर से हारती है। अगर बात करें टीम न्यूज की तो भाई पिछला मैच तो हार तो हुआ ही था, और उसके अलावा इनको लगा दो बड़ा झटका। अब क्या क्या झटका लगा है, ग्लेन मैक्सवेल और नाथन कुल्टर नाइल, वो दोनों ही नहीं खेलेंगे, तो बहुत बड़ा झटका लगा है इनको। उसके अलावा कुछ फायदा भी है भाई, थोड़ा सा होता है ना कि दर्द ज्यादा है उसमें थोड़ा बहुत मीठा खबर भी आ जाता है। तो हरीश राउफ और एम स्टेकिटी ये अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए और दोनों ही काफी शानदार गेंदबाज हैं। ठीक है, बात करते हैं इनके प्रोबेबल इलेवन की एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। ये है इनका probable eleven expected batting order में। जो बर्न्स को भी इन्होंने स्क्वाड से निकाल दिया है, तो ये है इनका प्रोबेबल इलेवन। अब बात करते हैं यहाँ पे न्यू एंट्रेंट कौन है, एक तो निक लार्किन है, दूसरा ब्यू वेबस्टर है, तीसरा स्टेकिटी है और चौथा हरीश राउफ है। तो ये कुछ चेंजेज इस टीम में होने वाले हैं। तो यहाँ पे मोस्ट ऑफ the over देख लेते हैं तो देखिए इनके पास पांच मेन बॉलर्स हैं। ऐसा हो सकता है ये एक बल्लेबाज बढ़ा लें इस मैच में और उस केस में सी के अलावे भी खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं और तब जोल पेरिस बाहर जाएंगे। और मुझे लगता है भाई इनको बैटिंग अपना मजबूत करना चाहिए, क्योंकि इनके पास पार्ट टाइमर्स ऐसे ऐसे हैं ना जो अच्छा खासा ओवर करते हैं। ब्यू वेबस्टर बॉलिंग करते हैं ठीक ठाक, मार्कस स्टोइनिस हैं, हिल्टन कार्टराइट हैं, तो भाई पार्ट टाइमर्स हैं तो यूज करो ना। लेकिन पता नहीं टीम क्या करती है, पार्ट टाइमर्स को यूज भी करेगी लेकिन ये बैटिंग डेप्थ अपना नहीं बढ़ाना चाहते, और जबकि इनके पास अच्छा खासा मौका रहता है। तो यहां पे ये टीम मात खाती है। तो अगर ये पांच मेन बॉलर है ना तो ये पांच अच्छा खासा ओवर करेंगे, लेकिन आप बता नहीं सकते किसके ओवर कट हो जाएंगे। जनरली चांसेज हैं जोल पेरिस के कट्स हो सकते हैं, डाउसन के कभी कभार कट होते हैं, पिछले मैच में तो उसामा मीर का ही कट कर दिया था। तो इन मतलब कि स्पिनर की अगर पिटाई हुई तो ओवर कट हो सकते हैं। हालांकि मैं उम्मीद करूंगा यहाँ पे बाउंड्रीज लंबी है तो स्पिनर पूरे ओवर करने चाहिए। तो यहाँ पे जोल पेरिस के ओवर कुछ कटेंगे, वो स्टोइनिस के पाले में जाएंगे, वेबस्टर के पाले में जा सकते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। डेथ की बात करें तो डेथ इनके तरफ से अगर हम स्पेशलिस्ट की बात करें तो डेथ ओवर के स्पेशलिस्ट इनके पास स्टेकेटी हैं और राउफ हैं, लेकिन मैं श्योरिटी के साथ नहीं बोल सकता ये जोल पेरिस को भी करवा सकते हैं और स्टोइनिस भी इवेंट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, टीम कंपोजिशन की बात करें तो वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस की। तो सबसे पहले आते हैं टी फ्रेशर्स रोजर्स, जो कि ठीक ठाक बल्लेबाज हैं, ज्यादा अच्छा भी नहीं बोलूंगा ज्यादा खराब भी नहीं बोलूंगा। डोमेस्टिक लेवल पे अभी कंसिस्टेंसी अच्छा है, लेकिन बड़े लेवल पे ना उतना इंपैक्ट वाली पारियां ज्यादा नहीं खेला है, कभी कभार बड़ा स्कोर करते हैं। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा भाई सामने बहुत ही क्वालिटी पेस अटैक है तो उतने अच्छे पिक नहीं होंगे, हो सकता है कभी कभार अच्छा खेल जाए, वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन आपको इंपैक्ट वाला परफॉर्मेंस नहीं देंगे जल्दी। फिर आते हैं सैम हार्पर, एक और हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज, कभी कभार बड़ा स्कोर करते हैं, बस वही है, भाग्य ये मनाइएगा कि कीपिंग से ज्यादा पॉइंट ना दे दें, नहीं तो बैटिंग से मोस्ट ऑफ the time ये पंद्रह बीस जाते जाते विकेट फेंकते हैं। कभी कभार ही लक अच्छा रहा तो अच्छा स्कोर कर देते हैं, जैसे एजेज नो मैंस लैंड में गिरे तो फिर कभी कभार चालीस पचास भी बना देते हैं, लेकिन बड़े स्कोर करने के चांसेस कम रहते हैं। हालांकि कीपिंग बैकअप रहता है इसलिए आपको तीस पैंतीस पॉइंट ये दे के ज्यादातर मैचेज में जाएंगे, लेकिन बैटिंग उतना अच्छा इनका नहीं है, कंसिस्टेंसी उतना अच्छा नहीं है और सामने बहुत ही अच्छी गेंदबाजी अटैक है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि उतने अच्छे पिक नहीं होंगे, हालांकि जिसको लगता है कीपिंग से पॉइंट ज्यादा दे सकते हैं वो ट्राई कर सकते हैं। हेड टू हेड भी कुछ खास नहीं है, वेन्यू पे रिकॉर्ड और भी खराब है पंद्रह पॉइंट चार का, क्योंकि यहाँ पे बाउंड्रीज थोड़ी लंबी होती है तो जो मिसेट्स इनके छक्के जाते हैं कहीं पे वो यहाँ पे कैच कर लिए जाते हैं, ठीक है। फिर आते हैं निक लार्किन, ठीक ठाक बल्लेबाज है लेकिन करंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, कभी कभार अच्छा खेल जाते हैं लेकिन अगेन बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे क्योंकि बड़ा इनिंग जल्दी इनके बल्ले से नहीं आता है। हेड टू हेड कुछ खास नहीं है, वेन्यू पे अच्छा खेला है, वेन्यू मतलब ये वेन्यू इनका अगर देखेंगे ना तो बहुत ही पसंदीदा ग्राउंड है, तो जो लोग रिस्क लेना चाहते हैं अगर वन डाउन या टू डाउन मेंशन है तो एक ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से बहुत इंपैक्ट वाला ये पॉइंट नहीं देंगे। फिर आते हैं मार्कस स्टोइनिस, बिग बैश में कई बार इनको पता नहीं क्या हो जाता है लेकिन बहुत ही तगड़े हिटर हैं। मैक्सवेल नहीं है तो मैं उम्मीद कर रहा हूं टीम इनसे बॉलिंग भी करवाएगी और खुद ही कैप्टन है तो बॉलिंग करना चाहिए यार, अभी ऑस्ट्रेलिया से कर रहे थे बढ़िया पिक होंगे और आप चाहें तो वीसी ऑप्शन में तो रख ही सकते हैं इनको, क्योंकि कभी भी ये बड़ा स्कोर भी कर सकते हैं, वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है और प्लस बॉलिंग भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं हिल्टन कार्टराइट, बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाज और रह रह के ये अच्छा नॉक खेलते रहते हैं। हेड टू हेड देखिए, वेन्यू देखिए, लगातार अच्छा स्कोरिंग करते हैं, तगड़े हिटर हैं। बस यही है इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा ज्यादा नीचे हो जाता है तो कई बार ये आके इंपैक्ट वाला पारी उतना नहीं खेलते, लेकिन अगेन इनके टॉप ऑर्डर में ज्यादा दम नहीं है तो बैटिंग आना चाहिए। तो एक आध जी एल में एज ए ट्रम्प का ट्राई कर लीजिएगा। इनके साथ सबसे बड़ी मुश्किल होता है मोस्टली दस ओवर के बाद बैटिंग आता है, तो ये कई बार तीस पैंतीस यही बना पाते हैं और ये रिस्क हमेशा इनके साथ रहेगा। तो अगर ऊपर मेंशन है तो अच्छी पिक, नहीं तो अगर पांचवें छठे नंबर पे है ना तो स्मॉल लीग में बहुत अच्छे पिक नहीं हो पाते। रीजन है इनका बैटिंग ऑर्डर। वेन्यू पे रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है, चौवालीस दशमलव छह का एवरेज है, लेकिन आप देखेंगे ना अट्ठारह इनिंग लिया है, मतलब मोस्टली नाबाद जाते हैं। पर इनिंग अगर आप देखेंगे तो पच्चीस के आसपास एवरेज आता है, अगर हम वो not out वाला हटा दें तो, और हमें फैंटेसी पॉइंट से मतलब है, तो यहीं पे सबसे बड़ा रिस्क आ जाता है। फिर आते हैं ब्यू वेबस्टर, एक और तगड़े ऑलराउंडर, इस समय डोमेस्टिक सर्किट में इनका फॉर्म बहुत ही अच्छा चल रहा है। बॉलिंग भी कुछ ओवर कर सकते हैं, लेकिन अगेन इनके पास बॉलिंग ऑप्शन इतने ज्यादा हैं कि बॉलिंग का श्योरिटी नहीं है कितना, और अनटिल अनलेस ये वन डाउन ना मेंशन हो, क्योंकि कभी कभार ये वन डाउन आ जाते हैं, तो वन डाउन अगर आए तो एक अच्छे पिक होंगे। फॉर्म अच्छा चल रहा है, हेड टू हेड भी देखेंगे बहुत ही तगड़ा है, अड़तालीस पॉइंट चार का एवरेज है और एक दो ओवर बॉलिंग ये कर सकते हैं। लेकिन अगर नीचे मेंशन है नंबर छह सात पे ना, तो फिर जी एल में एक आध टीम में ट्राई कर लीजिएगा, क्या पता विकेट जल्दी गिरे, बैटिंग आ जाए, नहीं तो फिर बहुत अच्छे ऑप्शन हो नहीं पाएंगे केवल और केवल अपने बैटिंग ऑर्डर के कारण। फिर आते हैं लियाम डॉसन, जो कि तीन से चार ओवर गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे, इकोनॉमिकल बॉलिंग करते हैं और सबसे बड़ी बात इनकी बैटिंग भी आनी आनी है, तो दस पंद्रह रन की भी उम्मीद कर सकते हैं और क्या पता एक आध विकेट ले ले, तो ये आपके लिए एक ठीक ठाक पिक होंगे, आप आराम से ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि तीन ओवर के आसपास मैं उम्मीद कर रहा हूं बॉलिंग करना चाहिए, प्लस बैटिंग में भी ये ठीक ठाक बल्लेबाज हैं और अगर आके दस पंद्रह बना देते हैं ना तो फिर एक आध विकेट भी ले लिए तो अपना काम बखूबी करके जाएंगे, ये ध्यान दीजिएगा। फिर आते हैं उसामा मीर, एक अच्छे हिटर और सबसे बड़ी बात विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज। अब पिछले मैच में क्यों इनको पूरा बॉलिंग नहीं दिया गया ये इनके कैप्टन ही जाने, क्योंकि सबकी पिटाई हुई थी और ये ऐसे गेंदबाज हैं जिनकी पिटाई भी होती है तो डोमेस्टिक लेवल के इन सब मैचेज में ना इनको विकेट मिलता है वो भी अच्छा खासा, तो टीम ने बैक उतना नहीं किया तो इसीलिए थोड़ा एवरेज ऑप्शन हो जाते हैं। लेकिन अगेन यहां पे इनको हिट करने में कैचेज कई उठेंगे, बाउंड्रीज लंबी होती है, तो ये आपको विकेट दे सकते हैं और रह रह के ना ये छक्के अच्छा लगा लेते हैं। तो स्मॉल लीग में एक रिस्क हो चुका है कि पता नहीं बॉलिंग अगर फिर से कट गया तो ज्यादा ओवर नहीं मिलेगा, लेकिन ये आपके लिए बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक होंगे क्योंकि विकेट मिलने के चांसेस इनके हमेशा रहते हैं। तो जो भी रिस्क टेकर हैं इन पर रिस्क ले सकते हैं, विकेट इनको मोस्ट ऑफ the time खासकर डोमेस्टिक लीग्स में मिलता ही मिलता है और ये रन भी बना सकते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। फिर आते हैं Mark Steketee, wicket taking nature के गेंदबाज हैं और इनकी पिटाई होती है लेकिन मोस्टली विकेट लेते हैं। लास्ट सीजन भी आठ मुकाबले खिलाया गया था, जम के पिटाई हुआ था, सात इनिंग में पच्चीस ओवर ही किया है, लेकिन अगर आप देखेंगे ना तो दस विकेट मिला और ये बिग बैश के one of the top wicket takers में से एक हैं, जम के विकेट इनको मिलता है, भले पिटाई होता है। खासकर फर्स्ट बॉलिंग आए तो जरूर रख लीजिएगा, सेकंड बॉलिंग में अगर पर्थ पे ज्यादा प्रेशर नहीं बनाना तो बहुत ज्यादा विकेट इनको नहीं मिलेगा। अभी ऑस्ट्रेलिया से भी खेल के आ रहे हैं ओवरऑल फर्स्ट बॉलिंग में मस्ट have pick होंगे क्योंकि डेथ करेंगे। सेकंड बॉलिंग में थोड़ा एवरेज ऑप्शन, क्योंकि अगर ज्यादा प्रेशर नहीं रहा तो फिर बहुत ज्यादा विकेट इनको शायद ना मिले और इनकी पिटाई जनरली हो जाती है। तो अगर ओवर इनके कट भी होते हैं ना तो फर्स्ट इनिंग में तो आपके पास कुशन है कि इनको डेथ में लाया ही जाएगा भले पिटाई हो जाए, लेकिन सेकंड इनिंग में अगर आराम से जीत रही है पर तो नहीं लाया जाएगा, तो इसीलिए सेकंड इनिंग में थोड़ा सा विकेट लेने के चांसेस कम हो जाएंगे, तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। फिर आते हैं जोल पेरिस, पिछले मैच में इनको डेथ दे दिया गया था लेकिन जनरली टीमें देती नहीं है, पिटाई भी इनकी इस लेवल पर अच्छी खासी होती है, ओवरऑल उतने अच्छे पिक नहीं होंगे, आराम से छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं हरीश राव, इनकी पिटाई होती है लेकिन विकेट टेकर हैं, हार्ड लेंथ पे गेंदबाजी करते हैं, यॉर्कर्स ठीक ठाक है और सबसे बड़ी बात पेस इनका प्रमुख हथियार है और चेंज ऑफ पेस भी अच्छे करते हैं। मस्ट have pick रहेंगे, फर्स्ट बॉलिंग हो सेकंड बॉलिंग हो आराम से ट्राई कीजिए। हेड टू हेड भी अच्छा है, वेन्यू भी बढ़िया है और बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पर्थ स्कॉचर्स टीम के प्रीव्यू की। तो पर्थ स्कॉचर्स टीम देखिए लास्ट दो सीजन की चैंपियन है, इस बार जीतेंगे ना तो हैट्रिक बना लेंगे, मतलब इनके लिए बच्चों का खेल है ट्रॉफी जीतना और बहुत ही मजबूत टीम है। और सबसे बड़ी बात ना, मैं इस टीम के साथ बोलता हूँ ना, इस प्लेयर में ना खरबूजा भी खरबूजा को देख के रंग बदलता है, जो ऐसे कहावत है ना वो लागू होता है। इस टीम में जो पहुंच जाता है वो अच्छा परफॉर्म करता है, इवन दूसरे टीम से वो भले फ्लॉप हो रहे हो, तो कॉन्फिडेंस मिलता है इस टीम में, ये बात ध्यान दीजिएगा। मतलब काफी पॉजिटिव इन्वायरमेंट रहता है। टीम अभी भी अच्छी है, खासकर बॉलिंग तो इनका टूर्नामेंट में सबसे बेस्ट रहता है, बैटिंग भी जब मिशेल मार्श आ जाते हैं और सब प्लेयर आ जाते हैं तो बढ़िया हो जाती है। बात करते हैं टीम न्यूज की, तो मिशेल मार्श नहीं अवेलेबल है, लांसे मोरिस अवेलेबल नहीं है, जैक क्रॉली अभी भी अवेलेबल नहीं है। तो इनका जो प्रोबेबल इलेवन है एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में वो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये होना चाहिए इनका probable eleven expected batting order में। अगर बात करें इनके तरफ से बॉलिंग ऑप्शन की, तो चार मेन बॉलर्स को पिछले मैच में इन्होंने खिलाया था, आ, वो हैं जेसन बेहरेनडॉर्फ, ताए रिचर्डसन, इन तीन मेन बॉलर्स को। बाकी जो चौथे और पांचवें बॉलिंग ऑप्शन है वो है हामिस मैकेंजी, एरोन हार्डी, ये दो मान लीजिए मेन है चौथे पांचवें में, ठीक है। उसके अलावा कुछ ओवर आप कूपर कॉनोली से देखेंगे, कुछ एस्टॉन टर्नर से देखेंगे, तो ये ध्यान देना है। हार्डी ने पहले ही बोल दिया है कि इस सीजन वो अच्छा खासा गेंदबाजी करते हुए दिखाई देंगे, इंडिया के खिलाफ तीन से चार ओवर कर भी रहे थे, तो आप मान के चलिए तीन से चार ओवर तो ये करेंगे ही करेंगे। तो बाकी का जो चार पांच ओवर है वो जाएगा हामिस मैकेंजी में, कूपर कॉनोली में, एस्टॉन टर्नर में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डेथ की बात करें तो डेथ इनके तरफ से झाई रिचर्डसन और ताए को करना चाहिए। वहीं शुरुआती ओवर की बात करें तो वो जेसन बेहरेनडॉर्फ और झाई रिचर्डसन देख सकते हैं, लेकिन कभी कभी हार्डी भी कर सकते हैं जेसन बेहरेनडॉर्फ के साथ, क्योंकि सारे ही इसमें मूवमेंट हासिल करते हैं, तो ये ध्यान देना है। बाकी कुछ और इंपॉर्टेंट नहीं है। बैटिंग ऑर्डर में इवांस नीचे थे, टर्नर ऊपर थे पिछले मैच में। आगे बढ़ते हैं, टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं स्टीफन स्केनाजी, जो कि काफी टैलेंटेड बल्लेबाज माने जाते हैं और सामने वाले टीम का बॉलिंग देख रहे होंगे ना, बहुत ज्यादा दम नहीं है। एक राउफ है अच्छे पेसर, बाकी कोई उतना मतलब एकदम इंपैक्ट वाला पेसर नहीं है। वहीं स्पिन अटैक भी उतना तगड़ा नहीं बोल सकते, तो ऐसे टीम के अगेंस्ट इनको अच्छा करना चाहिए। तो एस्किनाजी अच्छे पिक रहेंगे, टैलेंटेड बल्लेबाज हैं, बढ़िया बल्लेबाज हैं, जरूर कवर कीजिए। फिर आते हैं कूपर कॉनॉली, अभी तक कुछ खास इन्होंने खेला नहीं है और बड़े लेवल पे अभी देखना पड़ेगा कैसा परफॉर्म करते हैं। अंडर नाइनटीन के अच्छे प्लेयर रहे हैं, बॉलिंग बैकअप भी लाते हैं, लेकिन शायद ज्यादा बॉलिंग मिलेगा नहीं तो उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। एक आध जी एल में रिस्क ले लीजिएगा, खासकर सेकंड बॉलिंग में, जैसे स्टार्स क्या पता आ, प्रेशर में हो, ये आके कुछ रन बना दे शुरुआत में और फिर आके सेकंड बॉलिंग में इनको एक दो ओवर मिल जाए और उस समय रन रन रेट जो है, रिक्वायर्ड रन रेट बहुत ज्यादा हो, तो फिर बंडल्स में भी विकेट लेके जा सकते हैं। तो जी एल में एक ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं, खासकर सेकंड बॉलिंग में। फिर आते हैं एरॉन हार्डी, जो कि लास्ट सीजन के बिग बैश के highest wicket sorry highest run scorer रहे थे और अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, पायरोटेक्निक्स इनकी अच्छी है और सबसे बड़ी बात बॉलिंग बैकअप भी देंगे, मतलब कैप्टनसी के सबसे सेफ ऑप्शन हो जाते हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट में बैटिंग फ्लॉप रही थी, लेकिन इस लेवल पे बहुत ही अच्छे हिटर हैं और बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। फिर आते हैं जॉस इंग्लिस, कीपिंग बैकअप तो रहेगा ही रहेगा, प्लस अच्छे हिटर हैं, मोस्ट ऑफ the time बढ़िया स्कोरिंग करते हैं, हेड टू हेड भी तगड़ा है, तैंतीस दशमलव आठ का, अच्छे पिक रहेंगे, इनको आप जरूर कवर कीजिए। फिर आते हैं एस्टन टर्नर, बहुत ही शानदार बल्लेबाज, बस पॉइंट इनके साथ मिस कह सकते हैं, माइनस पॉइंट क्या होता है वो ये होता है कि इनकी बैटिंग ही कई बार ज्यादा नहीं आती, बहुत बार नाबाद रहते हैं, मैच विनर हैं, फिनिशर हैं, लेकिन बैटिंग ही नहीं ज्यादा आती, तो इसलिए बहुत अच्छे पिक नहीं हो पाते। लेकिन अगेन अगर फर्स्ट बैटिंग आती है तो टर्नर पर रिस्क ले सकते हैं। रीजन एक या दो ओवर इनको करना है, सेकंड बॉलिंग रहेगी टीम की जब इनके, तो उस केस में एक दो ओवर अगर करने आए लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट खिलाफ तो फिर विकेट मिलने के चांसेज रहेंगे। और उसके अलावा ये बैटिंग अच्छा करते हैं और फर्स्ट इनिंग में आके ना ये लास्ट के पांच छह ओवर भी बैटिंग करने आए तो तीस चालीस बना देते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। वेन्यू पे देखिए दो मुकाबलों में इकसठ रन not out रहे हैं, हेड टू हेड भी अच्छा है, बढ़िया पिक होंगे अगर फर्स्ट इनिंग में बैटिंग हो, सेकंड इनिंग में हो सकता है बैटिंग उतना ज्यादा ना आए तो आराम से छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं एलिवांस, प्लेयर अच्छे हैं लेकिन बैटिंग ऑर्डर ही बहुत नीचे है तो छोड़ देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। फिर आते हैं निक हॉब्सन, तगड़े हिटर हैं लेकिन कंसिस्टेंसी नहीं रहता, आराम से छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं झाई Richardson, wicket taking nature के गेंदबाज और इनके आ, मतलब ना इनके तर्कस में इतने तीर हैं जो पेस बॉलर्स के पास होने चाहिए, लगभग सभी है। मूवमेंट हासिल करते हैं, पेस है, हार्ड लेंथ को हिट करते हैं, शॉर्ट पिच इनके पास अच्छे खासे हैं और विकेट टेकर हैं, स्लोअर वंस का भी प्रयोग करते हैं, मतलब ये कंप्लीट गेंदबाज हैं यार। और ये थोड़ा सा स्टार्क के एरा में फंस गए हैं, आ, मतलब स्टार्क कमिंस और हेजलवुड के एरा में, नहीं तो लगातार खेलते हैं। और सबसे बड़ी बात इनके चोटें भी बहुत वो रहता है, बिग बैश खेलते हैं फिर चोटिल हो जाते हैं, यही इनका पूरा कैरियर रहा है। विकेट टेकर रहे, मस्ट have pick रहेंगे, इवन चाहे तो कैप्टनसी ऑप्शन में रख सकते हैं। फिर आते हैं एंड्रू ताई, पिटाई होती है इनकी लेकिन विकेट लेके जाते हैं, नकल बॉल्स का प्रयोग, कटर्स का प्रयोग, स्लो रन्स का प्रयोग, यही इनका मेन अस्त्र है। मस्ट have pick, आराम से आप जी एल में कैप्टन कर दीजिएगा, कई बार ये बंडल्स में विकेट लेके चले जाते हैं, हेड टू हेड वेन्यू बहुत ही अच्छा है। फिर आते हैं हामिश मैकेंजी, डोमेस्टिक लेवल पे बहुत ज्यादा मैचेस तो नहीं खेला है, लेकिन इंडिया के खिलाफ जो मैचेस जिसमें इन्होंने खेला था लास्ट सीजन जब वर्ल्ड कप हो रहा था उससे पहले जब खेला था ना वार्म अप मैचेज में, तो वहां पे थोड़ा ठीक ठाक गेंदबाजी किया था, एक मैच में दो विकेट भी निकाले थे। तो आप दो तीन ओवर देखेंगे, अच्छे पिक नहीं होंगे लेकिन बॉलिंग आप इनसे दो तीन ओवर जरूर देखेंगे। फिर आते हैं जेसन बेहरेनडॉर्फ, सामने वाले टीम का टॉप ऑर्डर देखेंगे, बहुत अच्छा नहीं है, हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज ज्यादा है, इनको मूवमेंट मिलता है और लाइन लेंथ बहुत ही अच्छा रहता है। सैम हार्पर अगर इनको हिट करने गए ना तो कंफर्म फंसेंगे। आप देख रहे थे यशस्वी को विकेट फेंक रहे थे इनके खिलाफ ना, तो सैम हार्पर यशस्वी नहीं है, यशस्वी तो बहुत ही टैलेंटेड है यार, हार्पर तो मतलब बल्ला आंख बंद करके भागते हैं, तो विकेट मिलने के चांसेज इनके शुरुआत में ही रहेंगे। शुरुआत में ही जो दो तीन प्लेयर हैं बहुत अच्छे नहीं है, तो विकेट इनको मिलना चाहिए और ये मोस्ट ऑफ the over शुरुआती शुरुआत में ही फेंकते हैं, लेकिन इस मैच में विकेट मिलना चाहिए, तो मस्ट have pick रहेंगे जेसन बेहरेनडॉर्फ। नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। तो दोस्तों मैचअप्स की तरफ बढ़ते हैं। अगर बात करें हार्पर की तो कोई ध्यान देने वाला उतना मैचअप नहीं है। आगे चलते हैं, जो बर्न्स चार बार ताए के अगेंस्ट आउट है लेकिन स्क्वाड में नहीं है। उसके अलावा कार्टराइट कोई ध्यान देने वाला मैचअप आपको नहीं दिखाई देगा। स्टोइनिस झायर रिचर्डसन के अगेंस्ट दो बार फंसे हैं, ताए ने इनको चार बार आउट किया, हालांकि पिटाई भी इनकी खूब हुई है। बी वेबस्टर ज्यादा ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है, लार्किन के साथ भी सेम वही है, टी रोजर्स के साथ भी कोई खास वो नहीं है। जॉस इंग्लिश हमें कोई ध्यान देना नहीं है। कुल्टर नाइल को अच्छा हिट करते हैं लेकिन वो अवेलेबल नहीं है। स्टोइनिस के भी जम के इन्होंने तोड़ाई की हुई है। टर्नर की बात करें, सबकी तोड़ाई की हुई है, आउट केवल कुल्टर नाइल ने एक बार आउट किया, एक बार स्टोइनिस ने, लेकिन स्टोइनिस के अगेंस्ट जम के हिटिंग है। एल इवांस ज्यादा खेला नहीं है लेकिन डॉसन को काफी अच्छा खेल लेते हैं। आगे बढ़ते हैं, हार्डी की बात करें, एक बार कुल्टर नाइल ने इनको फंसाया हुआ है। निक हॉब्सन ज्यादा कोई ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप, सब पूरा प्लेयर वाइज analysis, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज्यादा अच्छा है।
तो दोस्तों Dream11 team की बात कर लेते हैं, स्टार्ट करते हैं विकेट कीपर में जॉस इंग्लिश, इन्हीं के साथ मैं जा रहा हूँ। हार्पर थोड़ा हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज हैं, मैं भरोसा इन पे ज़्यादा नहीं करता। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं, एस्किनाजी एक अच्छे पिक रहेंगे। उसके अलावा टर्नर पर रिस्क ले सकते हैं, खासकर फर्स्ट बैटिंग आता है तो सेकंड बैटिंग में थोड़ा एवरेज ऑप्शन। कार्टराइट अगर ऊपर बैटिंग ऑर्डर मेंशन है तो एक अच्छे पिक रहेंगे। ऑलराउंडर्स में चलते हैं, Marcus Stoinis must have pick, Hardy must have pick. Liam Dawson पे मैं इसलिए रिस्क ले रहा हूँ क्योंकि मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि इनको बॉलिंग करना चाहिए, बॉलिंग मतलब तीन से चार ओवर, और बैटिंग भी इनकी आ जाएगी। ब्यू वेबस्टर अगर ऊपर मेंशन है तो एक बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक होंगे क्योंकि ये भी एक दो ओवर बॉलिंग करेंगे। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं, Behrendorff must have pick रहेंगे, रिचर्डसन मस्ट have pick रहेंगे, राउफ विकेट टेकर हैं तो इनको भी मैंने कवर किया है। आगे चलते हैं, नाथन कुल्टर नाइल सिलेक्शन के लिए अवेलेबल नहीं है। और आगे चलेंगे तो ताए ये मस्ट have pick रहेंगे। नीचे चलेंगे तो स्टिकिटी को मैंने लिया है, खासकर फर्स्ट बॉलिंग आएगा तो मैं कवर करूंगा। फिर मैंने उसामा मीर को लिया है जो कि थोड़ा सा बैटिंग बैकअप भी दे सकते हैं, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं, हालांकि इनके साथ रिस्क रहेगा, ओवर्स कभी भी कम हो सकते हैं पिछले मैच की तरह, लेकिन अच्छे प्लेयर हैं तो थोड़ा सा मैंने इन पर रिस्क लिया है। बाकी आप चाहें तो टर्नर की फर्स्ट बैटिंग है तो उन पर रिस्क ले सकते हैं, और Josh Inglis sorry Sam Harper भी एक अच्छे ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं, बस वही है भरोसेमंद ज़्यादा नहीं है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो हार्डी को मैंने कैप्टन किया, स्टोइनिस को वी सी, आप रिवर्स भी कर सकते हैं इसका, ये बात ध्यान दीजिएगा। और उसके अलावा आप जॉस इंग्लिश को कैप्टनसी ऑप्शन में रख सकते हैं, झायर रिचर्डसन है, ताए हैं जिनके भी सी वी सी का रोटेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ ही वीडियो समाप्त होता है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा खासा हेल्प करेगा विनिंग में। जिन्होंने भी वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दें, और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ऐसे ढेर सारे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। नीचे पिंड कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उससे भी जुड़ जाइएगा। धन्यवाद।